आइए देखते हैं कि स्टरलाइजर को कैसे यूज करते हैं। दोस्तों, सभी इलेक्ट्रिक स्टरलाइजर ऑलमोस्ट सेम तरीके से काम करते हैं, तो आपके पास चाहे कोई भी स्टरलाइजर हो, आप ये वीडियो देख सकते हैं। मेरे पास यहाँ Philips advance baby bottle sterilizer है। दोस्तों, स्टरलाइजर का प्रयोग हम अपने बच्चे को हेल्दी रखने के लिए करते हैं। स्टरलाइजर में हम बच्चों की चीज़ें जैसे उनके दूध की बॉटल, टीथर, सिपर और ब्रेस्ट पंप के पार्ट्स को स्टरलाइज करते हैं, जिससे उनमें मौजूद कीटाणु मर जाते हैं और हमारा बच्चा बीमार नहीं पड़ता। इन कीटाणु को मारने के लिए स्टरलाइजर स्टीम का यूज करता है। स्टरलाइजर में एक हीटिंग प्लेट होती है जिसमें हम पानी डालते हैं और फिर यही पानी भाप बनके स्टरलाइजर के अंदर रखी हुई सभी चीजों को स्टरलाइज कर देता है। तो चलिए देखते हैं कि स्टरलाइजर कैसे काम करता है। दोस्तों, Sterilization करने से पहले आपको सभी चीजें जिन्हें आप स्टरलाइज करना चाहते हैं उसे अच्छे से धो लेना है ताकि वो एकदम साफ हो जाएं। तो ये हैं हमारे सारे आइटम्स जिसे हम स्टरलाइज करने जा रहे हैं। इन्हें मैंने अच्छे से धो के साफ कर लिया है। इसके बाद हमें हीटिंग प्लेट में थोड़ा सा पानी डालना है। कितना पानी ये आपके स्टरलाइजर पे डिपेंड करता है। मेरे स्टरलाइजर में एक सौ तीस एम एल पानी डालना है, तो यहाँ मैंने एक सौ तीस एम एल पानी लिया है। इसे हम अपनी हीटिंग प्लेट में डाल देंगे। आप ध्यान दीजिएगा कि आप हमेशा आर ओ का साफ पानी ही यूज करिए, जिससे हमारी हीटिंग प्लेट पे स्केलिंग ना हो। इसके बाद हम सभी बड़े आइटम्स को स्टरलाइजर के नीचे वाले कंपार्टमेंट में रख देंगे। तो ये मैंने नीचे वाला कंपार्टमेंट लिया और इसे यहाँ पे हीटिंग प्लेट के ऊपर रख दिया। इसमें हमें एक बॉटम प्लेट मिली है। इस बॉटम प्लेट में हमें सभी आइटम्स को इस तरह से उल्टा करके रखना है। तो अब हम सभी बड़े बॉटल के पार्ट्स को इसमें रख देते हैं। तो ये मैंने इन्हें उल्टा करके रख दिया है। हम सभी छोटे पार्ट्स को ऊपर वाले कंपार्टमेंट में रख देंगे। तो मैं ये ऊपर वाला कंपार्टमेंट लगा लेती हूँ और फिर इसमें सारे छोटे पार्ट्स रख देती हूँ। तो यहाँ हमने सभी छोटे पार्ट्स को ऊपर वाले कंपार्टमेंट में रख दिया है। अब हम स्टरलाइजर की लिड लगा देंगे। इसके बाद हम अपने स्टरलाइजर को ऑन कर देंगे।
ऑन करने के बाद आठ से दस मिनट में आपकी बॉटल्स स्टरलाइज हो जाएंगी। तो जब तक आप Sterilization प्रोसेस के पूरे होने का वेट कर रहे हैं, उस समय में अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये बेस्ट टाइम है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने का। इसके लिए आपको आठ से दस मिनट नहीं बल्कि कुछ सेकंड्स ही लगेंगे। और हाँ, सब्सक्राइब बटन के बगल में जो लाइक बटन है उसे दबाना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much. जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे सभी आइटम्स अच्छे से स्टरलाइज हो गए हैं। आप इन्हें ठंडा करके यूज कर सकते हैं या फिर आप इन्हें स्टरलाइजर में ही छोड़ सकते हैं। यहाँ पे ये कुछ देर तक क्लीन और स्टराइल रहेंगे। ये सभी आइटम्स कितनी देर तक स्टराइल रहेंगे ये आपके स्टरलाइजर पे डिपेंड करता है। कुछ स्टरलाइजर में ये समय बारह घंटे होता है और कुछ में चौबीस घंटे। और हाँ, स्टरलाइज करने के बाद ये सभी आइटम्स स्टीम से गीले होते हैं, बट ये पानी बिल्कुल साफ होता है और इसे कपड़े से या टिश्यू से पोंछने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली इन्हें ठंडा करके यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इन सभी आइटम्स को बाहर निकाल के हवा में भी सूखने के लिए रख सकते हैं। कुछ स्टरलाइजर में ड्राइंग फीचर भी होता है। अगर आपके स्टरलाइजर में ड्राइंग फीचर है तो आप Sterilization के बाद सभी आइटम्स को इसमें ड्राई करने के लिए भी छोड़ सकते हैं। इसके लिए आपको लगभग पैंतालीस मिनट का टाइम और देना होगा। और हाँ, अगर आपके स्टरलाइजर में ड्राइंग फीचर नहीं है तो कोई बात नहीं, ये सभी आइटम्स स्टराइल हैं और आप इसे ठंडा करके आराम से यूज कर सकते हैं। दोस्तों, लगातार इस्तेमाल से हीटिंग प्लेट पे डार्कनेस और स्केलिंग आ जाती है। इसके लिए आप नींबू या विनेगर सॉल्यूशन यूज कर सकते हैं इसे साफ करने के लिए। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching. Bye bye.